नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है NFO न्यू फंड ऑफर जो म्यूचुअल फंड हाउस लॉन्च करती है उसको आप Axis Direct में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। Axis Direct का जो है Trading और Demat Account का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाकर ओपन कर सकते हो। अगर नहीं है तो कोशिश करना सेम बैंक अकाउंट है तभी ओपन करना। Axis Direct में एक्सिस बैंक अकाउंट है तो मैं यहाँ पे एक्सिस डायरेक्ट लॉगिन क्लिक करता हूँ। यहाँ पे लॉगिन आ गया, मैं इसको ओपन करता हूँ न्यू टैब में। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखो आपको user name, password, date of birth put करके लॉगिन का ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद ये आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। इसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे देखो होल्डिंग्स का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ही मैं बता दूं पहले आपको क्या होगा, उसके बाद मैं प्रोसीजर बताऊंगा आपको। जैसे ही आप NFO अप्लाई करोगे, जो भी उसका टाइम फ्रेम है NFO का, उसके बाद विद इन वन वीक वो एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाएगा। तो जो भी आपका NFO होगा, चाहे वो ETF हो चाहे वो म्यूचुअल फंड्स हो, यहाँ पे आप होल्डिंग्स पे क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखो अगर ETF होगा तो स्टॉक्स डीमेट में आपको दिख जाएगा, इस पे क्लिक करके आप सेल कर सकते हो। अगर आपका म्यूचुअल फंड होगा तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड Demat Account है, यहाँ पे क्लिक करना, जो भी म्यूचुअल फंड होगा वहाँ पे आपको दिख जाएगा। और सेल करना हो तो यहाँ से आप सेल कर सकते हो। सेम जो है मैंने सेलिंग का वीडियो बना रखा है, तो सिंपल है, जो भी आप ETF अप्लाई करते हो NFO वाला वो यहाँ दिखेगा, और जो भी आप NFO अप्लाई करते हो म्यूचुअल फंड्स वाला वो आपको यहाँ दिखने वाला है। ये चीज़ समझ गए। अब मैं प्लेस ऑर्डर पे आता हूँ। प्लेस ऑर्डर पे आने के बाद यहाँ पे देखो मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पे IPO FPO दिख रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे देखो IPO FPO OFS है, इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा ये नया आपको जो है डैशबोर्ड ओपन करेगा। ये Axis Direct का जो नया डैशबोर्ड है, मेनली टर्मिनल डैशबोर्ड है, यही आपको ओपन होने वाला है। यहाँ पे आपको आना है प्लेस ऑर्डर पे। प्लेस ऑर्डर पे आओगे, यहाँ पे देखो आपको NFOs दिख रहा है। अगर आपको IPO अप्लाई करना है, मैंने वीडियो बना रखा है, यहाँ पे आप क्लिक करके IPO, offer for sale, bonds, NCD, FD, sovereign gold bonds apply कर सकते हो। यहाँ पे आपको सिर्फ परचेज, यहाँ पे NFO है तो फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान भी आता है, तो यहाँ से परचेज कर सकते हो। मुझे NFO करना है तो मैं NFO पे क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे देखो ये चीज़ आएगा आपको, NFO ही रहने वाला है, FMP छोड़ देना। FMP का मतलब होता है फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान, इसमें आपका लॉक इन होगा और वो उतने साल के लिए आपका लॉक इन रहेगा पैसा, उसके बाद आप सेल कर सकते हो। वैसे जो क्लोज एंडेड फंड है FMP, वो ट्रेडेबल है स्टॉक मार्केट पे, वो मैं अलग से वीडियो ले आऊंगा। यहाँ पे NFO ही रखो, न्यू फंड ऑफर। NFO का मतलब क्या होता है, जब भी कोई AMC पहली बार लॉन्च करती है अपने फंड को पब्लिक के लिए, वो NFO लेके आती है। NFO हो गया। डिस्ट्रीब्यूटर है, एक्सचेंज है, आप डिस्ट्रीब्यूशन से ही करें। सिंपल यहाँ पे ऑल का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको जो भी NFO होगा वो ओपन हो जाएगा। मैं आपका दोनों का बताने वाला हूँ। पहले मैं ICICI प्रूडेंशियल का मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। यहाँ पे कैटेगरी ऑल पे ही क्लिक करना और जो भी होगा पता होगा तो चूज कर लेना। वैसे आप ऑल पे ही करो और यहाँ पे गो का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे देखो ये NFO जो है ओपन है, ये ऑटो ईटीएफ है, मतलब एक ऑटो इंडेक्स फंड है जिसमें आपको अप्लाई करना तो अप्लाई कर सकते हो। इसका मैं निपॉन का करूंगा, निपॉन में लिक्विडिटी अच्छी रहती है, मार्केट में उसका अच्छा रहता है। यहाँ पे देखो सिल्वर ईटीएफ में मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ और यहाँ पे देखो ICICI Prudential passive multi asset FOF है। एफओएफ का मतलब क्या होता है, फंड ऑफ फंड, मतलब ऑलरेडी ये fund passive multi asset fund already होगा कहीं भी, उस फंड में ये इन्वेस्ट कर रही है। तो फंड ऑफ फंड में एक ध्यान रखना कि आपको दो बार एक्सपेंस रेशियो पे करना पड़ता है, एक बार आप आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल को पे करोगे और एक बार जो है जो फंड होगा आपका वहां पे करोगे। तो फंड ऑफ फंड में वो देख लेना। आईडीसीडब्ल्यू मतलब डिविडेंड वाला होता है, कोशिश करना डिविडेंड वाला प्लान मत लेना म्यूचुअल फंड में, वर्कआउट नहीं करेगा। मेनली आपको लेना है तो ग्रोथ प्लान ही लेना। तो मैं यहाँ पे सिल्वर ईटीएफ है, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। सेम आपको दोस्तों मैं अभी बता रहा हूँ, सेम प्रोसीजर आपको दूसरा NFO भी आएगा, सेम प्रोसीजर करना है आपको, कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाली। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया, सिंपल है, यहाँ पे आप क्लिक कर देना जो भी NFO आपको लेना होगा। यहाँ पे आपको परचेज का ऑप्शन है, किम मतलब होता है अगर आपको फंड का डिटेल देखना तो यहाँ पे आप किम पे क्लिक करके देख सकते हो, की इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम इसको कहा जाता है। इसको आपको नहीं कुछ करना और देखना हो देख सकते हो, लेकिन मुझे परचेज करना है तो यहाँ पे मैं सिल्वर ईटीएफ पे क्लिक कर रहा हूँ, परचेज के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देख लो जो भी एएमसी का नाम है चला आएगा, जो भी यहाँ पे ईटीएफ है चला आएगा। यहाँ पे देखो मिनिमम अमाउंट आपको यहाँ पे दिख जाएगा, मिनिमम अमाउंट परचेज आपका हंड्रेड का है तो हंड्रेड से आप परचेज कर सकते हो। यहाँ पे देखो फोलियो जो है न्यू ही रखना है आपको, ये ईटीएफ है, ये आपका एक्सचेंज पे ट्रेड होगा तो आप बाई सेल कर सकते हो रियल टाइम में। यहाँ पे नाम आ गया आपका, आपको यहाँ पे देखो होल्डर एनीवन और सर्वाइवर ही रखना है, यहाँ पे ज्वाइंट होल्डर होगा तो नाम चलाएगा, मेरा सिंगल है तो मेरा नाम चलाया है। यहाँ पे ऐड म्यूचुअल फंड नॉमिनी अभी फिलहाल ऐड मत करो, बाद में ऐड कर देना, ठीक है। अमाउंट जो भी आपको ऐड करना कर सकते हो, मान लो मैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ पुट कर रहा हूँ, सिंपल यहाँ पे क्लिक कर दिया, I accept मैंने मैंने क्लिक किया। इसके बाद जो है आप कंफर्म का ऑप्शन पे क्लिक कर दो। जैसे आप कंफर्म का ऑप्शन पे क्लिक करते हो दोस्तों, ये मेरा नेक्स्ट डे है, मैं मार्केट आवर्स में कर रहा हूँ। ये NFO जो है नाइन फिफ्टीन से लेकर थ्री थर्टी के बीच में अप्लाई करना, उसके बाद ये नहीं लेगा, तो ध्यान रखना। मैं कल जो वीडियो बनाया था लास्ट वाला पार्ट वो थ्री थर्टी के बाद वाला था, इसलिए पेमेंट नहीं ले रहा था। आज देखो पेमेंट ले रहा है ये, मैंने यहाँ पे कर दिया, होल्ड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे ध्यान रखना मेरा एक्सिस सिक्योरिटीज डायरेक्ट और एक्सिस बैंक दोनों मेरा बैंक अकाउंट लिंक है। अगर आपका दूसरा बैंक अकाउंट है तो आपको नेट बैंकिंग से पेमेंट करना होगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा नेट बैंकिंग से पेमेंट कर देना, क्योंकि मेरा दोनों सेम है एक्सिस बैंक, तो मुझे जो है नेट बैंकिंग से पेमेंट नहीं करना। मैं यहाँ पे होल्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देखो your request has been accepted, internal order reference number ये रहा आपका। तो ये जो आपका ऑर्डर नंबर है ये आपको दिख गया, मतलब जो है मैंने सिल्वर ईटीएफ जो है NFO अप्लाई कर दिया है। सिंपल है, अगर आपको दूसरा प्लेस करना है तो प्लेस ऑर्डर पे आ जाओ, यहाँ पे NFO दिख रहा है, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया सब कुछ सेम रहेगा आपका। यहाँ पे मुझे निपॉन का ऑटो करना है तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, गो पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो निपॉन का ऑटो ईटीएफ आ चुका है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, परचेज के ऑप्शन पे सेम प्रोसेस करना है आपको, कुछ भी यहाँ पे अल्टर नहीं करना, सब कुछ यही रहेगा आपको। मिनिमम अमाउंट इसका जो है थाउजेंड रुपीज़ का है वो देख लेना, थाउजेंड रुपीज़ का मिनिमम अमाउंट है। मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक किया।
नॉमिनी मत करो, नॉमिनी जो है करोगे तो फिर ये नहीं ले नहीं रहा। यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको नॉमिनी, देखो यहाँ पे ये ले नहीं रहा। तो इधर नॉमिनी जो है फिलहाल अभी आई डू नॉट नॉमिनेट पे ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करो, जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे फिर से देखो सेम आएगा, होल्ड करने के लिए पैसा आपको होल्ड कर देना। यहाँ पे देखो होल्ड करने के लिए आ रहा है, होल्ड कर देना। मेरा जो है निपॉन का ऑटो ईटीएफ का भी जो NFO है वो अप्लाई हो चुका है। तो ऐसे करके जो है आप NFO अप्लाई कर सकते हो Axis Direct में। अप्लाई करने के बाद दोस्तों जो भी इसका टाइम फ्रेम है, मान लो निपॉन ऑटो ईटीएफ का टाइम फ्रेम 5 जनवरी से लेके 15 जनवरी तक का है, तो 15 जनवरी के बाद ये 7 डेज के अंदर आपके Demat Account में चला आएगा। मतलब ट्वेंटी फिफ्थ जैन से पहले आपको Demat Account में चला आएगा। जैसे आप स्टॉक सेल करते हो वैसे ही इसको सेल कर सकते हो। देखना कहाँ पे है, मैंने बताया हुआ था, वहां से देख सकते हो। यहाँ पे होल्डिंग दिख रहा है आपको, डीमेट दिख रहा है आपको, और कोई म्यूचुअल फंड आपने किया है तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स में दिख जाएगा। अगर आपने डीमेट में ईटीएफ लिया है तो यहाँ पे दिखने वाला है। डीमेट पे क्लिक करो, जो भी होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। बाई सेल आप यहाँ से कर सकते हो। सिंपल है जो प्रोसेस है बाई सेल का, यहाँ से आप कर सकते हो। तो समझ गए दोस्तों, ऐसे करके आपको जो है NFO अप्लाई करना है और टाइम खत्म होने के बाद विद इन 7 डेज आपको ऐसे दिखने वाला है। यहाँ पे आप क्रॉस चेक कर सकते हो। यहाँ पे NFO जितना कोई भी अप्लाई करेगा सबको मिल जाता है। एक्सपेंस रेशियो बहुत कम होता है, फीजिबल है, सारे के सारे सेक्टर के स्टॉक्स एक साथ मिल जाते हैं। तो ये आप कर सकते हो, NFO ऐसे अप्लाई कर सकते हो, चाहे म्यूचुअल फंड्स हो चाहे आपका ईटीएफ हो, Axis Direct के थ्रू। तो मैंने बता दिया है, Trading और Demat Account लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर ओपन कर सकते हो। कोशिश करना एक्सिस डायरेक्ट, एक्सिस बैंक दोनों सेम है तभी ओपन करना, नहीं तो आपका अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज बहुत ज़्यादा लगेगा। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी लाइव आता हूँ, वहाँ पर आके पूछ लेना। Sir social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।